Good Modicare Morning दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Modicare के एक सांदार प्रोड़क्त नोनी जूस के फायदे के बारे में और ये कौन-कौन सी बीमारी उसे हमें बचाने में मदद करता है साथी इनमें कौन-कौन से पॉसकता तो मिले हुए होते सारी चीजों के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं दोस्तो वीडियो देखने से पहले अगर आप हमारे चनल पर नए हैं तो प्लीज जाके चनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को दबा के और पर सेट कर लें ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पोचे नोनी मोरिंडा सिट्रिफोलिया फैमली का पौधा है जो दच्छिन पूर्व और दच्छिन एक्या सहीग परसांद महादीपों में पाये जाता है इस पौधे की सबसे खास बात है यह अकसर जौला मुकी से इनके लिए लावा के प्रभा के बीच पनपता है नोनी फल को जड़ी बूटियों में सुमार किया जाता है इसे प्रागर्तिक आउजदी का भंडार माना जाता है इसमें डेट सो से भी ज़्यादा पोसकत होते हैं जो आपका तमाम बड़ी बीमारियों से बचाओ करते हैं इसकी पतियां, तना, फल और जूस सभी का इस्तेमाल आउजदी के रूब में किया जाता है बाना जाता है इस चमत कारी फल में सो से भी ज़्यादा रोगों को ठीक करने की तागत होती है नोनी के रसमें कई ऐसे गुण और पोसकत होते हैं जो विविन बीमारियों से हमारी रच्छा करते हैं नोनी जूस में एंटी कैंसर और एंटी आउक्सिडेंट गुड पाये जाते हैं ये गुड कैंसर के सेल्स को पनपने से रोगते हैं जिससे सरीर में कैंसर नहीं फैलता है ساتھی औज़ीयो गुडोंसे भरपूर नोनी जूस जुम्र पांच से होने वाले कैंसर की खत्रे को भी दूर करता है इतना ही नहीं यह एंटि ट्यूमर गुडोंसे भी संपन है जो कैंसर को बढ़ाने वाले ट्यूमर को बनने से पहले ही रोक देता है और सरीर को ट्यूमर वा कैंसर से बचाने में कारगार होता है डायवटीज के मरीजों के लिए प्रिचितीन दो गिलास नोनी के रसका 751 होता है ये एंटी डायवटीज गुडों से भरपूर होता है जो टाइप 2 डायवटीज को नियंतन करता है ये गुड रक्त में मौझूस सुगर और गुलुकोज की मात्रा को कम करके डायवटीज को कंट्रोल करने में मदद करते हैं अगर आपको प्रितरच्चा पणाली को ठीक करना है या फिर उसे बढ़ाना है तो नोनी का जूस आपकी मदद कर सकता है नोनी का जूस में एंटी ऑक्सिडेंट के साथ कई गुड ऐसे मौझूद होते हैं जो आपकी प्रितरच्चा पणाली में सुधार के साथ कई भीमारियों से आपकी सुरच्चा करते हैं पाचन संबंदी समस्या के लिए नोनी का जूस अच्छा समाधान हो सकता है इसमें दर्द और सूजन से रात देने वाले गुड होते हैं जो आतों की सूजन को दूर करने में मदद करते हैं इसके लाबा इसमें और भी कई गुड होते हैं जो पाचन संबंदी समस्या को दूर करने में फायदे मंद हो सकते हैं अगर आप लीवर की समस्या से परिशान है तो नोनी का जूस आपके लिए फायदेमंद होता है। इसमें हिपैटर प्रोटेक्टिव गुड होते हैं जो लीवर को नुपसान पहुचाने वाले कायनों से लीवर की सुरच्छा करने में सच्छम होते हैं। साथ ही लीवर की गतिविदी को भी मजबूत करने में कारगार होते हैं। कारवन टेटराक्लोराइड जिसका उपयोग बसा और तेलों में किया जाता है लीवर के लिए टॉक्सिन का कार करता है। और नोनी का जूस तीबर कार्बन टेट्रकुलराइड टॉक्सिन के खिलाब नीवर की रच्छा में लावकारी होता है। नोनी के रसमें कई वीमारियों को दूर करने के साथ ही और कई गुड होते हैं जो इसे लावकारी बनाता है। इसमें anti-inflammatory good होता है, जो सूजन को कम करने में मदद करता है। सोध में पाया गया कि naoni में पाया जाने वाले धंधीय कारण घया रहा है। उन लोगों के लिए नoni का जूस बहुद फायदे मंद होता है। नoni के रसमें anti-arthritis good होते हैं, जो मोटापे को रोकने और वजन कम करने में कारगार होते हैं इस कारण नोनी के जूस के सेवन से वजन को नियंतर रखना आसान होता है मस्तिस के स्वास्ता के लिए नोनी का रस लागदाइक होता है इसमें एंटी आक्सिडेंट और एंटी इंफ्लोमेटरी जैसे कई औस जिर गुड होते हैं, नोनी में पाया जाने वाले ये गुड इसकेमिक तनाओ के कारण होने वाली मस्तिक छती पर सुरच्छात्मक कारते हैं, नोनी का जूस हर्दे के लिए भी फायदयमंद होता है, इस साथी शरीर को स्वस्त बना रखने में भी मदद करते हैं, नोनी में मौझूल जैरो निन कोशिकाओं को ठीक करता है, साथी इस पर एंटी इजिंग गुड होते हैं, नोनी के रस को टिसू की देखवाल करने के लिए भी जाना जाता है, बढ़ती हुई उम्र के कारण स्पा साथी बालों के ऩे खत्रे को कम करते हैं, बैक्टीरिया के करन कई बीमारीयों का खतरा बढ़ जाता है, ऐसे में Unilead के संक्रमाट को रोकने के लिए नोनी का सेवन बहुत फायदे मन्द होता है, इसमें मजूद एंटी बैक्टीरियल कूर ना सिर बैक्टीरिया के करता है, बल्कि से होने वाली विमारी को भी रोकने में मदद करता है. अगर आपको बालों की समस्या थो नोनी सूर्स आपके लिए फायदेंद हो सकता है, इसमें गरते हैं नोनी में पाए जाने वाली भी पोशाकत तो ना सिर्फ बालों की विकास में साइक होते हैं, बलकि बालों से जुड़ी हुई कई समस्याओं जैसे बालों को ज्टना, सफेद होना, रूसी वारूखे पंदे जुटकारा दिलाने में मदद करते हैं आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं, अगली वीडियो में अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, सेर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें